नमस्कार दोस्तों स्वागर है अब सभी का तिकिराच यूट्यूब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि केसे आप अपने रेट्मी एमाइ फॉर पर कॉल माइक प्रॉब्लेम फिक्स कैसे कर सकते यह दि दोस्तों आपको भी ठीक है आप प्रॉब्लेम की इस वज़र से हो सकते और कैसे करके आप इसको फिक्स कर सकते आज की इस वीडियो पर मैं आपको इसी के रिलेटेट में सॉलूइशन बताने वाला हो वीडियो को शुरू से लेकर आन तक देखे जो कुछ भी रिजन्स हो सकते उसको जानिये और दोस्तों जो भी सॉलूइशन है उसको फोलो कर लिजे आपका प्रॉब्लिम डेफिनेटली सॉल्फ हो जाएगा ठीक है तो वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकोन को क्लिक जरू करें यही आप ओनलाइन से पेसा क कामाना चाते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं तो दोस्तों सबसे पहले तो आपको यहाँ पर करना किया होगा अगर आपका कॉल माइक प्रॉब्लेम कर रहे ठीक है तो उसके ल है तो दोस्तों यह आपके घर पर ठीक है दो फौन है तो आप अपने फॉन से किसे दूसरे के फौन पर चेक करके देखे तो अच्छे से आपका जो मिक या काम कर रहा है उस area का network खरब हो सकते हैं तो उसके वज़े से यह problem कर रहा है लेकिन घर में call करने की बार भी ठीक है घर के phone पे ही call करने की बार भी same problem है माइक का issue है तो हो सकते या पर software का problem हो या फिर hardware का ठीक है दोनों में से कोई भी problem हो सकते हैं तो चलिए video शूरू करते हैं और solution देखते हैं तो दोस्तो सबसे पहले तो आपको करना किया है आपको device एक बार restart करके check करना होगा ठीक है कभी-कभी restart से fix हो जाते हैं कभी-कभी नहीं होते हैं तो क्योंना एक बार restart करके देखे basic solution से हम शूरू करते हैं basic तरीका में आपको बता रहा हूँ ठीक है restart करने के बाद भी same है तो दोस्तो जाए setting पर setting पर जाने के बाद दोस्तो आपको scroll down करके नीचे जो है आना है apps पर उसके बाद जाए manage app पर तो manage app इंस्टोले ब्यादो फिर app management आपको मिल जाएगा उसके बाद जाएए phone service पर और force stop करके इसको ok कीजिए ठीक है कई बाद phone settings में problem होने के वज़ज़ सी इस तरह का issue हो जाते है clear data पर click करे clear all data करके ok कीजिए उसके बाद आपको back करना है back करने के बाद यहाँ उपर में आपको connection and sharing मिलेगा उसमें जाएए नीचे पर जाके reset wifi जो mobile network आपको दिखाई दे रहे उसमें click करना है reset setting पर click करके phone password भर देना है और ok करते हुए reset कर देना है ठीक है तो यह करने के बाद दोस्तों आप जो है device को एक बार restart कर लिजिए उसके बाद दोस्तों check कीजिए आपका mic problem solve हो चुका होगा ठीक है इसके बाद problem solve हो जाते है तो ठीक है यदि अभी भी same problem आ रहा है तो दोस्तों जाए आपने phone के setting पर additional setting को open करे और call speaker I mean clear speaker का जो option है उसमें click कीजिए उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर जो button डिखाई दरे clear speaker का उसको एक बार on कर दीजिए और आपना जो volume है उसको increase कीजिए ठीक है increase यानि आपको जो है volume 12 आए phone का और इस button को on कर दीजिए इससे क्या होगा speaker में यदि कोई भी problems वगरा रहते है सकते हैं दीन में तो इससे क्या होगा speaker जो है वो clear रहेगा यहाँ पर ठीक है तो इस प्रकार से आपको यह solution कर लेना है उसके बाद दोस्तों चेक करें problem solve for time ठीक है यदि दुबारा से problem आ रहा है तो फिर को update करना होगा आपको उसके लिए setting और about phone पर जाके update पर click करना है software को update कर देना है software update करने के बाद दोस्तों check करें problem solve हो जाएगा ठीक है by any chance software update करने के बाद solve नहीं होते problem तो आपको यहाँ पर hardware का issue है आपको technician के पास जाना होगा phone के mic को change करना होगा और उसके बाद ही दोस्तों आपका जो problem है वो solve होगा ठीक है तो आपको पूरा solution यहाँ पर step by step करना है ताकि आपका जो mic का issue है वो fix हो सके तो आज के इस वीडियो पर दोस्तों बस इतना ही उमीद करते हैं वीडियो आपको पसने होगा और इसके related पर आपको कोई भी problem कोई भी issue है दुबारा से तो आप हमें comment section पर भी बता सकते हैं तो आज के लिए दोस्तों बस इतना ही thanks for watching